Friends, welcome back to Path Nursing Academy. आज के टॉपिक है एक फैमिली प्लानिंग मेथड के ऊपर जो है बहुत ही popular and temporary and reversible method, जो है कि intrauterine contraceptive device, जिसे हम कॉमनली जानते हैं IUCD के नाम से। तो इसी के बारे में मैं आज डिस्कस करूंगी। ये बहुत ही एक पॉपुलर मेथड है जो वाइडली हमारे इंडिया में यूज़ होता है और यहाँ से बहुत सारा क्वेश्चन भी आता है और इसके ऊपर नॉलेज भी नर्सिंग स्टूडेंट्स को या नर्सिंग एक्सपर्ट को ज़रूरी है और बहुत सारा ट्रेनिंग भी इसके ऊपर होते हैं। तो शुरू करते हैं, चलिए। सबसे पहले डेफिनेशन, तो ये IUCD है क्या? IUCD is a small flexible plastic frame with coiled copper placed in uterine cavity and are highly effective methods of reversible contraception. तो IUCD क्या है? एक छोटा सा फ्लेक्सिबल प्लास्टिक भी होता है और और दूसरे मतलब मोनोफिलामेंट का भी होता है बना हुआ, इसके बारे में मैं बाद में बताऊंगी। तो ये क्या होता है? कॉइल्ड विथ कॉपर, और कहाँ पे प्लेस किया जाता है? यूटेराइन कैविटी में। हाईली इफेक्टिव मेथड है रिवर्सिबल कंट्रासेप्शन। तो रिवर्सिबल क्यों है? अगर इसे हम रिमूव कर देते हैं तो फिर से वो मदर कंसीव कर सकती है। तो ये हो गया डेफिनेशन। तो यहाँ पे देखिए IUCD का दो तरह का होता है, नॉर्मली यूज़ किया जाता है अभी, जो है कि IUCD 375 और एक है IUCD 380 है। तो IUCD 375 का डिस्क्रिप्शन देख लीजिए। Its effect lasting up to five years. तो 375 का जो 5 है, इससे आप लोग याद रख सकते हैं कि इसका जो इफेक्ट है वो पाँच साल तक लास्टिंग करता है। It is 3.5 centimetre long and 1.8 centimetre wide. ये क्वेश्चन आ सकते हैं, तो ये आप लोगों को याद रखनी होगी। ये 3.5 सेंटीमीटर लॉन्ग है और वाइड है कितना? 1.8 centimetre. It has inverted U shape, मतलब कि उल्टा यू शेप है विथ सेरेशंस, उसमें सेरेशन भी है। तो ये, ये कोई भी अगर इमेज बेस्ड क्वेश्चन आती है कि कौन सा टाइप का कॉपर टी है ये बताइए, और IUCD है, सॉरी कॉपर टी मैंने बताया, तो IUCD कौन सा टाइप का है, तो serration with inverted U shape अगर होते हैं तो वो हो जाएगी IUCD 375। Its vertical stem covered with copper wire. IUCD 375 का सिर्फ वर्टिकल स्टेम ही कॉपर वायर से कवर अप होते हैं। इसका सरफेस एरिया कॉपर का कितना होता है? 375 स्क्वायर mm। ये भी आप लोगों को याद रखनी होगी क्योंकि ये छोटा छोटा जो पॉइंट है ना, इससे ही बहुत सारा क्वेश्चन आते हैं। It has a fluorescent green colour threads. Threads का कलर क्या है? ग्रीन।
ये सब मैं क्यों पॉइंट आउट कर रही हूँ, हाईलाइट कर रही हूँ, क्योंकि जब भी मैं 380 ए के बारे में बताऊंगी ना तो आप लोगों को डिफरेंस क्या है वो समझ में आ जाएगी। तो देख लीजिए, और एक ब्रीफ मैं बता देती हूँ फिर से। 375 क्या होता है, 5 साल तक इसका इफेक्ट रहता है। ये 3.5 सेंटीमीटर लॉन्ग है, 1.8 सेंटीमीटर वाइड है। इसका शेप क्या है, उल्टा यू यानी कि inverted U shape with serration. इसका स्टेम जो है वर्टिकल स्टेम वो कॉपर वायर से जुड़ा हुआ है। उसका सरफेस एरिया कितना है, 375 स्क्वायर एम एम और फ्लोरोसेंट ग्रीन कलर का इसका थ्रेड है। तो ये हो गया टोटल 375। उसके बाद आते हैं 380 है। तो अभी देखिए वो कितने साल था, 5 ईयर्स। यहाँ पे 380 जीरो से आप लोगों को याद रखनी होगी, ये 10 साल मतलब 10 साल तक इसका इफेक्ट लास्टिंग करता है। इसका साइज कैसा है, 3.6 सेंटीमीटर लॉन्ग, 3.2 सेंटीमीटर वाइड। पहले वाला देखिए क्या था, 3.5 इंटू 1.8, ये वाला है 3.6 इंटू 3.2। तो ये भी आप लोगों को डिफरेंशिएट करके ही याद रखनी होगी। Its horizontal arm has copper band, vertical stem has copper wire. तो 375 में क्या था, सिर्फ वर्टिकल स्टेम में कॉपर वायर था, और इसमें क्या है, हॉरिजॉन्टल आर्म में भी कॉपर बैंड है, वर्टिकल स्टेम में भी कॉपर वायर है। और इसका थ्रेड का कलर क्या था, ग्रीन कलर थ्रेड्स, और 380 ए का थ्रेड्स का कलर है वाइट। 375 का सरफेस एरिया था 375 स्क्वायर एम एम कॉपर का, और 380 में कॉपर का सरफेस एरिया है 380 स्क्वायर एम एम। तो ये से आपको याद रख सकते हैं, 375 का 375 स्क्वायर एम एम, 380 का 380 स्क्वायर एम एम। तो मैंने याद रखने का तरीका भी बता दिए है। और IUCD का शेप कैसा होता है, टी शेपेड होते हैं। और ये वाला क्या था, inverted U shape with serration. तो ये हो गया डिस्क्रिप्शन जो IUCD 380A और 375 का बता दिए है। तो अभी आते हैं क्या मैकेनिज्म पे, तो ये कैसे काम करते हैं। उसके पहले देख लेते हैं कि कोई भी अगर IUCD जब इंसर्ट हो जाता है, IUCD रिलेटेड कोई प्रॉब्लम क्रिएट होता है, तो हम क्या करते हैं, एक एक्सरे करके देखते हैं। कैसे एक्सरे करके क्यों पता लगता है, क्योंकि ये रेडियो पे है। रेडियो पे क्यों है, देखिए IUCD is filled with barium sulphate, so it is visible on x-ray. तो कोई भी अगर मदर ऐसे कंप्लेन लेके आती है कि उसका आ, कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, मतलब IUCD ऐसे मतलब मिथ है कि IUCD ऊपर चला जाता है, IUCD पेट को, पेट में क्या होता है, बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करता है, कभी-कभी पेट से ऊपर चला जाता है, ऐसे सोचते हैं वो लोग। तो इसीलिए अगर कोई ऐसे कंप्लेन लेके आते हैं तो उसके लिए हम एक्सरे करके दिखा देते हैं कि देखिए ये पोजीशन कैसा है। और कोई भी अगर इन्वेस्टिगेशन के लिए भी ज़रूरी है तो फिर भी हम एक्सरे करते हैं, तो इससे पता लग जाता है कि IUCD का पोजीशन नॉर्मल है या एबनॉर्मल है। और ये क्यों पता लगता है, क्योंकि ये रेडियोपेक है। रेडियोपेक क्यों है, क्योंकि ये बेरियम सल्फेट से फील्ड है। तो ये भी एक क्वेश्चन हो सकती है। उसके बाद देखिए मैकेनिज्म ऑफ एक्शन।
तो यहाँ पे देखिए interfere with ability of sperm to pass through uterine cavity. तो कॉपर जो होता है ना, कॉपर क्या करती है, decrease sperm motility and function and thereby prevent fertilization. तो कॉपर क्या करता है, स्पर्म का मोटिलिटी और फंक्शन जो है वो डिक्रीज कर देते हैं, और एबिलिटी जो है स्पर्म का, मतलब यूटेराइन कैविटी से पास करने के लिए उसका मोटिलिटी और फंक्शन क्या होना चाहिए, इंप्रूव होना चाहिए ना। तो अगर स्पर्म का वो फंक्शन ही डिक्रीज कर देते हैं तो वो एबिलिटी नहीं होगा यूटेराइन कैविटी पास करने की। उसके बाद क्या करते हैं, सर्वाइकल म्यूकस को थिकन कर देते हैं। तो थिकन हो जाएगा तो फर्टिलाइजेशन के लिए वो मतलब जो कंडीशन है वो ठीक ठाक नहीं है। उसके बाद interfere with reproductive process before ova reach uterine cavity. तो रिप्रोडक्शन का जो प्रोसेस है यूटेराइन कैविटी में ओवा पहुंचने के पहले वाला, वो भी इंटरफेयर करते हैं, मतलब वो भी ठीक ठाक से नहीं होने देते हैं। उसके बाद change in the endometrial lining, endometrial lining में चेंजेस करते हैं। तो कॉपर टी में जो मतलब कॉपर जो होता है ना IUCD में, तो वो क्या करता है, तो वो ये सब कुछ करके मतलब जो पूरा चेंजेस बना देते हैं उसमें, तो फर्टिलाइजेशन नहीं हो सकता है, स्पर्म भी नहीं अंदर आ सकता है, ओवा भी ठीक से टाइम में नहीं पहुंच पाता है, तो फर्टिलाइजेशन कैसे होगी। तो यही सब कारण है। और बार बार मैं कॉपर टी बोल रही हूँ क्योंकि नॉर्मल जो मतलब आम आदमी है इंडिया का, वो इसे कॉपर टी के नाम से ही जानते हैं। और हम जब हेल्थ स्टाफ है इसमें कॉपर टी बोलना एकदम स्ट्रिक्टली मना है, क्योंकि इसका जो नॉर्मल नेम है IUCD, उसी नाम से हमें बोलनी होगी, क्योंकि कॉपर टी के नाम से बहुत सारा मीथ फैला हुआ है। अगर हम कोई भी पेशेंट को बोलते हैं ना कि आपको कॉपर टी पहनाया जाएगा, तो वो स्ट्रिक्टली ना बोल देगी। तो लेकिन अगर हम लोग बोलते हैं कि IUCD आप लोगों को हम देंगे, वो पाँच साल के लिए दस साल के लिए यूज़ कर सकते हैं, उसके बाद अगर आप उसे रिमूव कर देते हैं तो फिर से आप लोग बच्चा ले सकते हैं, ऐसे समझाते हैं ना, तो वो मान भी सकते हैं और मानते भी हैं। तो इसीलिए कॉपर टी अभी स्ट्रिक्टली बैंड है और नहीं बोलनी है। तो चलिए उसके बाद देखिए टाइमिंग ऑफ इनिशिएशन। यहाँ पे देखिए तीन टाइम है, जैसे कि postpartum period, post abortion period and interval period. Postpartum में क्या है, तो within ten minutes of expulsion of placenta हम IUCD इंसर्ट कर सकते हैं। Within forty eight hours of delivery भी कर सकते हैं। After removal of placenta and before closure of uterine incision, मतलब कि अगर एलयूसीएस हो रहा है, मतलब लोअर इंटर यूटेराइन सिजेरियन सेक्शन हो रहा है, तो तभी भी हम कर सकते हैं। तो ये हो गया टोटल पोस्टपार्टम पीरियड। अभी post abortion period, after surgical abortion immediately और विद इन ट्वेल्व डेज हम इंसर्ट कर सकते हैं। और अगर आफ्टर Medical method of abortion around day 15 हम करते हैं। उसके बाद interval period, within first 12 days of menstrual cycle हम IUCD इंसर्ट कर सकते हैं। Any time during menstrual cycle if reasonably certain that the women is not pregnant, तभी भी हम IUCD इंसर्ट कर सकते हैं। लेकिन हमें क्या चेक करनी होगी उसके पहले, उसका यूरिन टेस्ट करके देखनी होगी और यूएसजी देखनी होगी कि वो मदर प्रेग्नेंट है कि नहीं। ये श्योर होके फिर हम IUCD इंसर्ट कर सकते हैं। उसके बाद देखिए IUCD acts as an emergency contraceptive method if inserted within 5 days of unprotected intercourse और कंट्रासेप्टिव फेलियर। तो कोई भी कारण से अगर अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स हुई है और कंट्रासेप्टिव फेलियर हुई है तो within 5 days of unprotected sex अगर हम IUCD इंसर्ट करते हैं तो it acts as an emergency contraceptive. ये भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, ये आप लोगों को याद रखनी होगी। नेक्स्ट देखिए वार्निंग साइंस क्या है। इसे मैं पेन्स इसीलिए बोल रही हूँ क्योंकि ये आपको याद रखनी होगी, तो पेन से आप लोग याद रखिएगा। पी का मतलब क्या है, पीरियड्स रिलेटेड प्रॉब्लम, यानी कि लेट और मिस्ड पीरियड, वो क्या डिनोट करता है, पॉसिबल प्रेगनेंसी। ए मतलब क्या है, एबनॉर्मल स्पॉटिंग और ब्लीडिंग, एबनॉर्मल पेन और पेन ड्यूरिंग इंटरकोर्स, तो ए से आप लोगों को ये याद रखनी होगी। आई मतलब क्या है, इन्फेक्शन, एबनॉर्मल वेजाइनल डिस्चार्ज, जो फाउल स्मेलिंग है तो और एक्सेसिव हो रहा है डिस्चार्ज, तो ये हो गया साइंस ऑफ इन्फेक्शन। उसके बाद N for not feeling well, fever है, चिल है। उसके बाद एस, एस मतलब है string related problem, feeling problem with the string. क्या बोलते हैं वो लोग कि lower part of the IUCD piercing हो रहा है, IUCD बाहर आ रहा है, तो ऐसे अगर कोई प्रॉब्लम है स्ट्रिंग रिलेटेड तो उसे हम वार्निंग साइन बोलते हैं। तो तभी हमें क्या करनी होगी, एक्सरे करके और उसका पोजीशन देख के ठीक ठाक है और वो प्रॉब्लम क्या है वो हमें एसेस करके फिर उसके बाद नेक्स्ट स्टेप लेनी होगी। तो वार्निंग साइंस को आपको कैसे याद रखनी होगी, पेन्स के नाम से। तो पेन से आप लोग ये याद कर लीजिएगा, ये बहुत एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, वाइवा में भी पूछ सकते हैं कि IUCD का वार्निंग साइंस क्या क्या है। तो अगर आप लोग पेन्स याद रखते हैं तो जल्दी जल्दी से बता पाएंगे। तो अभी देखिए क्या है और चीज़, फॉलो अप। तो फॉलो अप कब कब करनी है, फास्ट फॉलो अप करनी है 6 वीक्स और after next menstrual period whichever is earlier. तो 6 weeks after the next menstrual period, मतलब अगर आप लोग क्या कर सकते हैं, जब IUCD इंसर्ट हुई है उस डेट से 6 सप्ताह बाद आप दिखा सकते हैं, और नेक्स्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड कोई भी हो अगर, तो उसके मतलब जो भी पहले है उसके पहले आप लोगों को दिखानी है। उसके बाद सेकेंड फॉलोअप कब करनी होगी, 3 months from the date of insertion.
डेट ऑफ इंसर्शन से तीन महीना बाद आप लोगों को फॉलोअप करने के, मतलब फास्ट फॉलोअप से तीन महीना बाद नहीं, फास्ट डेट ऑफ इंसर्शन से तीन महीना बाद आप लोगों को सेकेंड फॉलोअप करनी होगी। उसके बाद थर्ड फॉलोअप कब करनी होगी, six months from the date of insertion. तो ये जो पॉइंट है ना, ये आप लोगों को मदर को समझा देनी होगी कि डेट ऑफ इंसर्शन से six weeks, three months, six months आप लोगों को ये तीन फॉलोअप करनी होगी। तो ये हो गया टोटल फॉलोअप। तो यहाँ पे मैं कुछ पॉइंट बताना चाहती हूँ कि आ, हम लोग नर्सिंग ऑफिसर है, अब हम लोग क्या करते हैं, बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट हम लोगों को अच्छे से याद रखनी होगी। तो IUCD से क्वेश्चन आ सकते हैं कि IUCD आप कहाँ पे थ्रो करें, डिस्कट करें, तो इसका आंसर हो जाएगी रेड बकेट। तो ये भी आप लोगों को याद रखनी होगी क्योंकि ये क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं कि IUCD आप लोग तो यूज़ कर रहे हैं लेकिन कहाँ पे डिस्कट करनी है, तो IUCD आप लोग डिस्कट कर सकते हैं रेड बकेट में। यहाँ पे और एक क्वेश्चन मैं बताना चाहती हूँ कि IUCD में क्या होता है, एक्सपायरी डेट लिखा हुआ होता है, तो वो एक्सपायरी डेट क्यों लिखा हुआ होता है कि वो जो डेट है वो IUCD का एक्सपायरी डेट नहीं है, वो जो पैकेट में है उसका एक्सपायरी डेट है। मतलब सोच लीजिए कि सितंबर नाइन्थ में उसका एक्सपायरी डेट है 2021 में, तो अगर हम सितंबर नाइन्थ में ही उसे खोलते हैं और मदर में इंसर्ट करते हैं तो क्या होगा, मदर उससे उसको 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 पाँच साल तक यूज़ कर सकती है। अगर 375 इंसर्ट करते हैं तो पैकेट खोलने के बाद से क्या होगा, उसका पाँच साल ही ड्यूरेबिलिटी है, लास्टिंग इफेक्ट्स है, और पैकेट की जो एक्सपायरी डेट है वो उसमें लिखा हुआ होता है। और एक क्वेश्चन है कि IUCD स्टेरिलाइजेशन कैसे होते हैं। IUCD स्टेरिलाइजेशन होते हैं गामा रेडिएशन से, ये भी क्वेश्चन आ सकता है। और एक चीज़ है कि ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं कि अगर आ, मतलब एम्स में तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि सोच लीजिए कॉपर क्या हो जाएगा, कॉपर अगर कलरलेस हो जाता है तो आ, वो हम क्या यूज़ कर सकते हैं, तो विद इन एक्सपायरी डेट अगर वो है, मतलब पैकेट का जो एक्सपायरी डेट है वो अगर ठीक ठाक है और कॉपर ब्लैक हो जाता है तो हम उसे यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर ब्लैक छोड़ के कोई और कलर हो रहे हैं तो हम उसे यूज़ नहीं करेंगे, फिर जो मतलब वो एक्सपायरी डेट के अंदर है फिर भी हम उसे यूज़ नहीं करेंगे। ऐसा क्यों है, ब्लैक होने पर हम क्यों यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि कॉपर क्या होता है, पैकेजिंग के टाइम पे अगर थोड़ा बहुत भी एयर उसमें रह जाता है तो उसके कारण से कॉपर ऑक्सीडाइज हो जाता है, उसके लिए क्या होता है, कॉपर ब्लैक हो जाता है। तो अगर ब्लैक होता है और विद इन एक्सपायरी डेट है तो हम फिर भी उसे यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ब्लैक छोड़ के कोई और कलर है और विद इन एक्सपायरी डेट है तो हम उसे यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है। और अगर एक्सपायरी डेट मतलब छोड़ जाता है तो हम उसे यूज़ नहीं करेंगे।
तो ये हो गया टोटल प्रोसेस। तो अगर IUCD परफेक्ट प्लेस में है, ये आप लोग कैसे याद रखेंगे? तो ये याद रखने के लिए आप लोगों को पूछनी होगी पेशेंट को कि आप पारा एब्डोमेन फील कर सकते हैं IUCD को, आप लोग भी हाथ दे के देख सकते हैं। Forceps maximum goes in the uterus, uterus में फॉर्सेप्स मैक्सिमम अंदर जा रहा है तो वो प्रॉपर प्लेसमेंट डिनोट करता है। उसके बाद फील्स रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस फील कर रहे हैं मदर। तो ये जो तीन पॉइंट है इसका मतलब क्या है, there are, those are the three signs of IUCD in is in perfect place. Next point देख लीजिए, लिमिटेशंस। ये जो मैंने बताया सब पॉइंट्स है, छोटा-छोटा बहुत पॉइंट्स है। ये क्या होता है, आप लोगों का क्वेरीज होते हैं और बहुत सारा वाइवा में भी ये पूछते हैं, तो इसीलिए मैंने बता दिया है। उसके बाद देखिए लिमिटेशंस, लिमिटेशन क्या क्या है, प्रेगनेंसी है तो यूज़ नहीं करेंगे, पीआईडी यानी कि पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ है तो हम लोग यूज़ नहीं करेंगे, puerperal sepsis, copper allergy, unexplained vaginal bleeding, CA cervix और एंडोमेट्रियम कोई भी अगर है मदर को तो हम लोग एब्सोल्युटली कंट्राइंडिकेटेड IUCD है, ये आप लोग जान लीजिए, तो IUCD हम यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो ये हो गया टोटल IUCD जो है कि स्पेसिंग और temporary methods, contraceptive methods in national family planning programme. ये वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो press, uh, please press the like button and also hit the bell button to regular update and subscribe my channel. Thank you for watching the video.